Hello everyone, hello dear student, आप सभी का स्वागत है आज की इस क्लास में। मैं बात करने वाला हूं मई 2024 के टॉप 100 Current Affairs questions को लेकर। आप जानते हैं कि हर महीने के टॉप 100 क्वेश्चंस मैं लेकर आता हूं आपके पास, और इससे पहले भी हम 2023 में, 2024 के अब तक के चार महीनों के भी Current Affairs में टॉप 100 आप देख चुके हो। मई मंथ की बात भी हम कर लेते हैं जल्दी से। आप कोई भी वनडे एग्जामिनेशन अगर देने जा रहे हैं तो ये क्वेश्चंस आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं जल्दी से इस क्वेश्चंस में क्या कुछ खास क्वेश्चंस हैं। पहला है कि किस कंपनी ने मेलानोमा के लिए अभूतपूर्व व्यक्तिकृत एमआरएनए वैक्सीन विकसित की है। एक्चुअली कैंसर के लिए, skin cancer specifically, skin cancer के लिए एक वैक्सीन बनाई गई है और उस वैक्सीन को एमआरएनए वैक्सीन जो विकसित की गई है मॉडर्ना के द्वारा विकसित की गई है। किससे रिलेटेड होगी? स्किन कैंसर से रिलेटेड होगी। अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन पर अपने तीसरे अंतरिक्ष मिशन पर कौन जाने वाली हैं? आप जानते हैं यानी कि 322 दिन ये ऑलरेडी स्पेंड कर चुकी हैं स्पेस में, दो बार गई हैं इससे पहले, अब तीसरी बार जा रही हैं और इस बार कुछ नए डेज इंक्लूड करेंगी, that is Sunita Williams. Hitachi payment services ने भारत में एक नए कॉन्सेप्ट की शुरुआत की और यहां पर इन्होंने कुछ अपग्रेडेड, अपग्रेडेबल यानी कि एटीएम शुरू किए हैं जो नई टेक्नोलॉजी के साथ एडजस्ट कर पाएंगे, मॉडिफाई कर पाएंगे। तो नई टेक्नोलॉजी पर बेस्ड यानी अपग्रेडेबल एटीएम्स जो है वो शुरू करें किसने? हिताची पेमेंट सर्विसेज लिमिटेड के द्वारा। जवाहरलाल नेहरू पोर्ट जो मुंबई में स्थित है, याद रखना, उसके मनोज कुमार क्या बने हैं, याद रखो। सवाल इस तरह से पूछा जाए या फिर सवाल इस तरह से हो कि जवाहरलाल नेहरू पोर्ट मुंबई में स्थित है, उसके नए सीवीओ चीफ विजिलेंस ऑफिसर कौन बनाए गए? That is Manoj Kumar. क्या बने हैं? Chief vigilance officer. भारतीय वैक्सीन निर्माता संघ के अध्यक्ष के रूप में कौन बना है? भारतीय वैक्सीन निर्माता संघ जो है याद रखना, एक्चुअली इससे पहले तक भा-, आ, जो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया है हमारा, उसके जो सी अदार पूनावाला थे वही इसके अध्यक्ष थे, लेकिन अब भारत बायोटेक जो हैदराबाद में स्थित है भारत के, उसकी जो अध्यक्ष हैं यहाँ पर कृष्णा एला, वो इस वैक्सीन मैन्युफैक्चरिंग संघ के अध्यक्ष होंगे। हाल ही में नवरत्न का दर्जा दिया गया और ये देश की सत्रहवीं नवरत्न कंपनी बन गई है। इससे पहले 16 कंपनियों के पास नवरत्न था। राइट्स आर आई टी ई एस नामक कंपनी थी जो वो लास्ट बनी थी। उससे पहले फिफ्टींथ में आयरकॉन नामक कंपनी थी। I R E D A जो ministry of new and renewable energy में काम करती है, ये बनी है सत्रहवीं नवरत्न कंपनी। भारतीय वायुसेना और भारतीय नौसेना में हवा से सतह पर मार करने वाला, हवा से जमीन पर मार करने वाला यहां पर एक नया सुपरसोनिक मिसाइल लाया गया है। High speed low drag mark two नाम दिया गया जिसे यह हवा से सतह पर मार करता और याद रखना 250 किलोमीटर की रेंज वाला है ये, high speed low drag mark two कहेंगे।
हाल ही में दीक्षांत समारोह में Manipal academy of higher education, जो मणिपाल एकेडमी है, उसके द्वारा यहाँ पर के वी कामत को डॉक्टरेट, जैसे कि आपको याद होगा हमारी जो द्रौपदी मुर्मू जी राष्ट्रपति हैं हमारी, उन्हें मॉरिशस की तरफ से डॉक्टरेट की उपाधि दी गई थी, उसी प्रकार से के वी कामत को यहाँ Manipal academy of higher education ने डॉक्टरेट की सम्मानित किया है। उस कंपनी का नाम जिसके 14 उत्पादों को लाइसेंस रद्द कर दिया उत्तराखंड सरकार ने, वो है पतंजलि आयुर्वेद लिमिटेड। याद रखना, पतंजलि की Ayurveda company Patanjali Divya pharmacy and Ayurveda limited की 14 कंपनियां, क्योंकि इन्होंने मिसलीडिंग एडवर्टाइजमेंट की वजह से कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2019 में इन पर कार्रवाई हुई है और इनके 14 उत्पाद को उत्तराखंड सरकार ने भी प्रतिबंधित कर दिया है। किस बैंक ने वाणिज्यिक वाहन वित्त के लिए टाटा मोटर्स के साथ साझेदारी की है? याद रखो, टाटा मोटर्स के साथ साझेदारी करने वाला बैंक साउथ इंडियन बैंक है। यानी अगर आपको टाटा मोटर्स के व्हीकल्स लेने हैं तो उसके लिए आपको जो वित्त यानी फाइनेंसिंग की जरूरत होगी वो साउथ इंडियन बैंक से की जा सकेगी। व्यय विभाग के निदेशक यानी कि director of department of expenditure कौन बनाए गए? वित्त मंत्रालय में छह विभाग हैं, उनमें से एक डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर है, उसके अध्यक्ष यानी निदेशक के रूप में पूछा है तो याद रखो प्रवीण रंजन जो होंगे वो व्यय विभाग के यहां पर डायरेक्टर बनाए गए। घाना में कोको, जो कि चॉकलेट के लिए होता है, कि फसल में गिरावट लगभग 50% तक के लिए जिम्मेदार वायरस कौन सा होगा? तो यहां पर काकाओ स्वेलन शूट वायरस एक आया है, जिसके कारण कोको यानी जिसे कॉफी बन रही है उसके उत्पादन की गिरावट हो गई लगभग 50% तक घाना देश में। आईआईटी ने innovative 3D printed dummy ballot unit बनाई है, यानी कि लोगों को यह अवेयर करने के लिए कि चुनाव में वोट कैसे होता है, और लोग अवेयर होंगे, हेजिटेट कम करेंगे तो लोग जाएंगे चुनाव में वोट करने, किस तरह बटन दबाना है, कितनी देर तक दबाना, पूरा थ्री डी मॉडल बनाया इन्होंने और लोगों को अवेयर कर रहे हैं ये स्पेसिफिकली रूरल और रिमोट एरियाज में रहने वाले लोगों को, और ये आईआईटी गुवाहाटी ने बनाया है। किस वर्ष तक भारत की ई कॉमर्स मार्केट जो है वो तीसरी सबसे बड़ी मार्केट हो जाएगी? तो भारत की ई कॉमर्स मार्केट जो होगी वो तीसरी सबसे बड़ी मार्केट जो हो जाएगी, याद रखना, वो कहां पर हो जाएगी? 2030 तक ऑनलाइन शॉपिंग भारत में तीसरा सबसे बड़ा होगा। जियो फाइनेंशियल सर्विसेज के प्रबंध निदेशक के और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में कौन चुना गया है? तो जियो फाइनेंशियल सर्विसेज के एमडी और सीईओ के रूप में यहां पर हितेश कुमार सेठिया जो है वो चुने गए जियो फाइनेंशियल सर्विसेज के एमडी और सीईओ के रूप में।
2024 का गोल्डमैन पर्यावरण पुरस्कार, जिसको कि नोबेल पुरस्कार, ग्रीन नोबेल पुरस्कार कहते हैं, यानी एनवायरनमेंट से रिलेटेड ग्रीन नोबेल पुरस्कार कहते हैं। और इसके लिए याद रखना आलोक शुक्ला को छत्तीसगढ़ बचाओ आंदोलन, किसके लिए? छत्तीसगढ़ बचाओ आंदोलन चलाया इन्होंने, आलोक शुक्ला को नोबेल, ग्रीन नोबेल पुरस्कार दिया गया। पंडित लच्छू महाराज 2024 से सम्मानित किया गया है। एक्चुअली पंडित लच्छू महाराज जो कि कथक डांसर हैं, यहां पर 2018 के लिए हेमा मालिनी को, 2019 के लिए सायरा बानो को, 2023 के लिए असीम बंधु भट्टाचार्य को और 2024 के लिए राजेंद्र गंगानी को यहां पर चुना गया है, क्योंकि ये सारे अवार्ड 2015 से 2024 तक के एक साथ अनाउंस किए गए हैं। बहुत लंबे समय से अवार्ड नहीं दिए जा रहे थे और ये पंडित लच्छू महाराज 2024 से होंगे राजेंद्र गंगानी। भारतीय वित्तीय अनुदान यानी लगभग 61.5 मिलियन डॉलर देने वाला है भारत, 61 मिलियन डॉलर की मदद करेगा भारत। कांकेन स्थायी बंदरगाह जो होगा और कांकेसुराई बंदरगाह जो होगा ये श्रीलंका देश में है और भारत इसके लिए वित्तीय सहायता करने वाला है। I Q air के अनुसार सबसे अनहेल्दी जो एयर है वो किस शहर की होगी? दिल्ली स्थान दूसरे पर आता है। दिल्ली से भी पहले यहां पर काठमांडू को रखा गया है कि यहां पर अस्वस्थ हवा के मामले में जो काठमांडू होगा वो शहरों की सूची में नंबर एक पर होगा। बात समझ में आ रही है मेरी आपको? तो हम यहां बात क्या कर रहे थे, क्वेश्चन नंबर 19 पे बात कर रहे थे कि अस्वस्थ हवा वाले शहरों की सूची में काठमांडू जो है वो सबसे नंबर एक पर है। प्रतिभूति अपीलीय न्यायाधिकरण यानी S A T, securities appellate tribunal कहते हैं, यानी अगर शेयर बाजार से रिलेटेड कोई समस्या है तो उसका समाधान चाहिए आपको, तो आप कोर्ट जाने के बजाय इस संस्था के पास चले जाएं, एसएटी कहते हैं जिसे, और ये संस्था क्या करेगी, आपकी प्रॉब्लम्स की सुनवाई करेगी। इसके ऑफिसर के रूप में कौन चुना गया है, ये एक सवाल हमारे पास है कि इसके अध्यक्ष के रूप में प्रिसाइडिंग ऑफिसर जिन्हें कहा जा रहा है उसके रूप में किसे चुना गया है। तो यहां पर जो जस्टिस दिनेश कुमार होंगे, क्योंकि ऐसी पोस्ट पर हमेशा कोई हमारा जस्टिस ही होता है जो अपॉइंट किया जाता है, जस्टिस दिनेश कुमार होंगे। हिमाचल प्रदेश के नए पुलिस महानिदेशक यानी नए डीजीपी कौन बनाए गए? हिमाचल प्रदेश के नए डीजीपी के रूप में याद रखना अतुल वर्मा को चुना गया है। हिमाचल के मुख्यमंत्री का नाम भी आपको याद होना चाहिए, रिसेंटली सुखविंदर सुखू बने थे। किस नियामक संस्था ने S S money India limited का लाइसेंस रद्द कर दिया? एस मनी क्या है? देखो यहां पर ये एक एनबीएफसी के रूप में यानी कि एक फाइनेंशियल कंपनी के रूप में काम कर रही थी, लेकिन जब भी कोई कंपनी फाइनेंशियल कंपनी हो और वो अगर कोई भी ऐसा कोई एक्शन लेती है, ऐसा कोई भी काम करती है जो कि रेगुलेशंस अथॉरिटी के लिए अकॉर्डिंग ठीक नहीं होता, अनलॉफुल एक्टिविटीज में इन्वॉल्व होती हैं, तो उस पर लाइसेंस रद्द किया जा सकता है। और दिल्ली स्थित ये कंपनी जिसका नाम एस मनी इंडिया, इसका लाइसेंस आरबीआई के द्वारा रद्द किया गया है।
डीआरडीओ द्वारा किस तट पर smart anti submarine missile system का परीक्षण किया गया है? तो एक नई मिसाइल बनाई गई है बेसिकली, जिसको नाम दिया गया स्मार्ट, यानी सुपरसोनिक ये मिसाइल होने वाली है। और उड़ीसा के तट पर, हम जानते हैं उड़ीसा के तट पर इसको लॉन्च किया गया। यहां पर आपको मिलेगा एपीजे अब्दुल कलाम जो कॉस्ट है, एपीजे अब्दुल कलाम जो तट है यहां पर, वो उड़ीसा में आता है और यहीं पर इसको लॉन्च किया गया है। अहमदाबाद में मुद्रा इंस्टीट्यूट ऑफ कम्युनिकेशन की पहली महिला निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो याद रखेंगे पहली महिला निदेशक बनी है यहां पर किसकी, जो मुद्रा इंस्टीट्यूट ऑफ कम्युनिकेशन की, उनका नाम क्या होने वाला है? तो यहां पर उनका नाम इंपॉर्टेंट होने जाएगा, जया देशमुख इसकी अध्यक्ष बनी है। कॉर्पोरेट सामाजिक उत्तरदायित्व में उत्कृष्ट योगदान के लिए यानी सीएसआर में आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस के लिए किसे यहां सम्मानित किया गया? देखो सीएसआर होता है कि हर कंपनी को अपने प्रॉफिट का दो परसेंट सामाजिक वेलफेयर के लिए खर्च करना होता है, और ऐसा करने में जो बीना मोदी हैं, बेसिक तौर पर इन्हें outstanding business women of the year भी चुना गया 2023 का, और इन्हीं को यहां उत्कृष्ट योगदान के लिए भी सम्मानित किया गया। World line e payments India को भुगतान एग्रीगेटर यानी पेमेंट एग्रीगेटर के रूप में कार्य करने की मंजूरी किसने दी है? देखो कोई भी पेमेंट से रिलेटेड काम करने वाली कंपनी यानी फाइनेंशियल कंपनी हो गई, और उस फाइनेंशियल कंपनी को याद रखना लाइसेंस देना हो या रद्द करना हो, यह काम आरबीआई का होगा। उद्योग संवर्धन और आंतरिक व्यापार विभाग के निदेशक के रूप में, यानी जो हमारा ये डिपार्टमेंट है, department of promotion of industry and internal trade, ये ministry of commerce and industry में आता है। इसके अध्यक्ष के रूप में अगर ये पूछा जाए, इसके निदेशक के रूप में कौन चुना गया है, तो आपको याद रखना है प्रतिमा सिन्हा जो होंगी यहां पर, वो निदेशक बनी या डायरेक्टर बनी इस डिपार्टमेंट की। इसरो ने चंद्रमा के ध्रुवीय क्रेटर के संबंध में हाल ही में कौन सी खोज की है? तो याद रखना इसरो ने बताया है कि चंद्रमा पर इसके क्रेटर के पास जो यहां पर गड्ढे हुए हैं, क्रेटर बने हुए हैं जो, वहां पर इन्हें जल बर्फ की मात्रा की उपस्थिति मिली है, यानी यहां पर बर्फ जमी हुई है और वो जल के रूप में कन्वर्ट हो सकती है, यानी कि जल बर्फ की महत्वपूर्ण मात्रा की उपस्थिति का पता चला है किसे? इसरो को। भारत का पहला संविधान पार्क कहां, किन संगठनों की सहायता से बनाया जा रहा है या फिर कहां पर बनाया जा रहा है? तो याद रखो पुणे के अंदर बनाएंगे। एक संविधान उद्यान बनाया गया था, वो जयपुर में था, ये संविधान पार्क है, ये आपका पुणे में बनाया जा रहा है और पुणे में इसे बनाया है। इंडिया की नेवी है, आर्मी है या सेना, और उसके अलावा जो पुनीत बालान ग्रुप है यहाँ का, इंडियन आर्मी और पुलित, पुनीत बालान ग्रुप, ये दोनों ने मिलकर इसको बनाने का काम किया है। कहां पर? पुणे के अंदर। तो ये संविधान पार्क आपका पुणे महाराष्ट्र में होगा।
जीएसटी अपीलेट न्यायाधिकरण जो है आपके पास दिल्ली में स्थित है। अगर जीएसटी से रिलेटेड कोई शिकायत है तो आप उसके लिए इस अपीलिएट अथॉरिटी के पास जाएंगे प्रॉब्लम को सॉल्व करने। और यहां पर हमारे एक फॉर्मर जस्टिस यानी संजय कुमार मिश्रा को जीएसटी अपीलेट अथॉरिटी के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। भारतीय एडटेक स्टार्टअप यानी एजुकेशन से रिलेटेड कंपनी को टाइम मैगजीन ने विश्व की शीर्ष एडटेक कंपनी 2024 में जो स्थान दिया है वो कौन सी कंपनी को दिया, याद रखना। तो एक कंपनी जो विश्व की शीर्ष एजुकेशनल टेक्नोलॉजिकल कंपनी बनी है उसका नाम है एमिरेट्स। तो एमिरेट्स कंपनी यहां पर नंबर वन पर रही है टाइम्स मैगजीन में। भ्रष्टाचार विरोधी उल्लंघन के कारण किस खिलाड़ी पर, वेस्टइंडीज का खिलाड़ी है ये, जिस पर पांच साल का प्रतिबंध लगाया गया, उस खिलाड़ी का नाम है डेवॉन थॉमस, जिन्होंने अलग-अलग लीग्स के अंदर यहां पर मैच फिक्सिंग से रिलेटेड आरोपों को स्वीकार कर लिया आपने और पांच साल के लिए प्रतिबंधित किया है आईसीसी ने वेस्टइंडीज के डेवॉन थॉमस को। भारत पे के पूर्व सीओओ ने अभी हाल ही में एक इंटरनल कैपिटल लॉन्च की है, एक कंपनी लॉन्च की है इंटरनल कैपिटल। वो कौन है सर? इटरनल कैपिटल को लॉन्च करने वाले व्यक्ति का नाम है जो पहले पूर्व में भारत पे के सीओओ रह चुके हैं, उनका नाम है ध्रुव बहल। क्या बनाया इन्होंने? इटरनल कैपिटल के नाम से कंपनी शुरू की है। नामीबिया में यूपीआई शैली भुगतान प्रणाली शुरू करने में कौन सा संगठन सहयोग कर रहा है? यानी अब नामीबिया के अंदर भी अगर हम चाहें तो यूपीआई से पेमेंट कर सकते हैं। तो भारत का एनपीसीआई है जो और नामीबिया का बैंक ऑफ नामीबिया है जो, इन दोनों के बीच में सहमति हो चुकी है। भारत का national payment corporation of India है और अब नामीबिया में भी यूपीआई का इस्तेमाल किया जा सकेगा। अगला क्वेश्चन क्या है? सोलोमन द्वीप में नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सोलोमन द्वीप के नए प्रधानमंत्री, देखो सोलोमन आइलैंड एक कंट्री है जिसकी राजधानी होनोइरा है कुछ है, और इसके नए जो यहाँ पर प्रधानमंत्री बने हैं उनका नाम क्या होगा? जेरेमिया मनीले के नाम से होने वाले हैं। सोलोमन के होनोइरा इसकी राजधानी होगी। आठ ट्रिलियन बाजार पूंजीकरण को पार करने वाला देश का दूसरा बैंक कौन सा बन चुका है? याद रखना एचडीएफसी पहला है और उसके बाद एसबीआई तीसरा बन चुका है अभी। वैसे ये न्यूज क्योंकि ये मई तक की है, वो जून 2024 में अब एसबीआई भी जो है वो आठ करोड़ की मार्केट कैपिटल वाला ये पहला सरकारी और ओवरऑल तीसरा बैंक बन चुका है। यानी इससे पहले एचडीएफसी, उसके बाद आईसीआईसीआई और अब एसबीआई भी अगर आप चाहो तो इंक्लूड कर सकोगे इसमें, लेकिन वो जून की Current Affairs में देखने को मिलेगा। यूक्रेन के विदेश मंत्रालय के द्वारा एक वर्चुअल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस प्रवक्ता लॉन्च की गई, यानी ये एक एआई बेस्ड इनकी स्पोक पर्सन होंगी, यानी जो भी बात करनी होगी विदेश मंत्रालय को वो एआई बेस्ड स्पोक पर्सन होंगी और उनके द्वारा होगी, जिनका नाम रखा गया विक्टोरिया शी.
राष्ट्रीय सौर ऊर्जा संस्थान एनआईएसई है जो हमारा, उसके महानिदेशक डायरेक्टर जनरल कौन बने हैं? National institute of solar energy के महानिदेशक के रूप में कौन चुना गया है? याद रखेंगे भाई, इसमें सही आंसर होगा मोहम्मद रिहान। ये अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर रह चुके हैं एएमयू के अंदर और यहाँ पर national institute of solar energy के डायरेक्टर जनरल बनेंगे। अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महासंघ के द्वारा ग्रैंड मास्टर की उपाधि से सम्मानित किया गया है। वैसे चौरासीवीं ग्रैंड मास्टर है भारत की और तीसरी महिला भी हैं। वैसे अब 85 हो चुके हैं, याद रखना, पिचासी अभी बताऊंगा आपको मैं, लेकिन यहां जो बात हो रही है कि उपाधि से सम्मानित किया गया वो है वैशाली रमेश बाबू, जो कि भारत की चौरासीवीं ग्रैंड मास्टर हैं शतरंज में और तीसरी महिला है ये भारत की। किस कंपनी ने भारत का पहला एआई सक्षम IT filing, IT मतलब income tax filing mobile app launch किया है कि इनकम टैक्स फाइल करना हो आपको मोबाइल ऐप पर जाइए और धीरे धीरे सारी चीजें आपको यहां पर नजर आएंगी, क्योंकि पूरा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर बेस्ड होगा। आप जो भी कुछ क्वेरी, आपके डाउट से जो भी आपको समझ नहीं आएगा वो सब कुछ ये क्लियर करेगा। इसका नाम ई जेड टैक्स रखा गया है और यहां से आप अपनी इनकम टैक्स की फिलिंग कर सकते हो। ग्रीन ऑस्कर के नाम से वाइटली गोल्ड अवार्ड 2024 से सम्मानित। एक था ग्रीन नोबेल पुरस्कार, यह ग्रीन ऑस्कर पुरस्कार कहा जाता है, एक्चुअली इसका नाम है वाइटली गोल्ड अवार्ड और ये आसाम की रहने वाली है पूर्णिमा देवी। इनको पर्यावरण की रक्षा करने के लिए आसाम में रिलेटेड ये सम्मानित दिया गया है। भारतीय डेयरी उत्पादक जो अमूल कंपनी है वो यूएसए और दक्षिण अफ्रीका टीमों का प्रायोजक करने वाली है, याद रखना, और उसके अलावा श्रीलंका का भी। इस ऑप्शन में श्रीलंका नहीं है, लेकिन यूएसए का भी याद रखना, साउथ अफ्रीका का भी और साथ में श्रीलंका की भी। ये तीनों कंपनीज के लिए जो प्रायोजक होगा वो भारत की अमूल कंपनी होने वाला है। वैसे आयरलैंड के लिए भी याद रखना, भारत की एक नंदिनी, कर्नाटक का एक मिल्क डिपार्टमेंट है नंदिनी के नाम से, वो आयरलैंड को प्रमोट करने वाला है, लेकिन फिलहाल यूएसए, साउथ अफ्रीका और श्रीलंका अमूल कंपनी के हो गए। अमेरिकन एक्सप्रेस ने अपना विश्व का सबसे बड़ा परिसर जो बनाया है और ये बहुत बड़े हिस्से में फैला हुआ है, लगभग इसमें कहा जा रहा है कि वन मिलियन मतलब दस लाख स्क्वायर फीट में फैला हुआ है, दस लाख स्क्वायर फीट में फैला हुआ है और ये सबसे बड़ा यहां पर अमेरिकन एक्सप्रेस का ये कैंपस होने वाला है और इसे बनाया गया है गुरुग्राम में, इंडिया के अंदर। वो दस लाख यानी वन मिलियन स्क्वायर फीट कहेंगे जिसे आप उसमें। भारत की किस पहल के तहत बांग्लादेश के पंद्रह सौ प्रशासनिक अधिकारियों को प्रशिक्षित किया जाएगा? तो अगले पांच साल तक बांग्लादेश के पंद्रह सौ जो प्रशासनिक अधिकारी होंगे उनको यहां पर गुड गवर्नेंस इनिशिएटिव के तहत यहां उनको सिखाया जाएगा, ट्रेंड किया जाएगा।
जो विश्व जूनियर बैडमिंटन चैंपियनशिप 2025 का आयोजन भारत में है वो गुवाहाटी में होगा। जूनियर स्तर पर याद रखना, वर्ल्ड की बैडमिंटन चैंपियनशिप जो होगी इसका आयोजन गुवाहाटी भारत में होगा 2025। यूनिसेफ इंडिया के राष्ट्रीय राजदूत के रूप में यूनिसेफ जो बच्चों के लिए काम करने वाली संस्था जिसका हेड ऑफिस न्यूयॉर्क में है, याद रखना, इसने इंडिया के लिए अपने जो एम्बेसडर बनाया है वो करीना कपूर को बनाया है। तो यूनिसेफ इंडिया के राष्ट्रीय राजदूत के रूप में करीना कपूर चुनी गई। उस चंद्र प्रोब का नाम क्या है जिसे चीन के द्वारा लॉन्च किया गया? चीन के द्वारा जो चंद्रमा के लिए जो मिशन लॉन्च किया गया उसको नाम दिया गया चैंग ई सिक्स। ये एक नया मिशन होगा, चंद्र प्रोब, लूनर प्रोब कहेंगे जिसे, चांद पर जाएगा चांद ना, लूनर प्रोब जो होगा चैंग ई सिक्स होगा। 2024 का थॉमस और उबर कप, एक कप महिलाओं का और एक पुरुषों का होता है, याद रखना। और ये दोनों कप जो जीत लिए हैं वो चाइना ने जीते और दोनों में हराया किसे है तो इंडोनेशिया को डिफीट किया इन्होंने दोनों में। और ये बैडमिंटन में होने वाले दो सबसे फेमस कप, मुख्य कप हैं, थॉमस कप और उबर कप। ये दोनों को चाइना ने जीता और दोनों में चाइना ने इंडोनेशिया को डिफीट किया है। 2024 में यूनेस्को का वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम पुरस्कार किसे मिला? बड़ा जबरदस्त क्वेश्चन है। यूनेस्को का वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम पुरस्कार जो दिया गया है ये पैलेस्टीनियन जर्नलिस्ट को दिया गया है। एक्चुअल में गाजा के संकट के समय में जो फिलिस्तीनी पत्रकार काम कर रहे हैं उनको ये वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। किसी एक इंडिविजुअल को नहीं, सबको कहा गया है। किस देश ने प्रोजेक्ट चीता के अगले चरण में केन्या से चीते मंगवाने में रुचि व्यक्त की है? तो याद रखना भारत ने कहा है कि हर साल हम चौदह, आठ से लेकर चौदह चीता जो है वो हर साल मंगवाएंगे। ये अगले पांच साल तक हम चीते मंगवाएंगे। यहां पर केन्या से ये बात इच्छा किसने जाहिर की है? भारत ने जाहिर की है। पेटीएम मनी लिमिटेड के नए सीईओ कौन बनाएगा? पेटीएम मनी लिमिटेड नामक जो कंपनी बनी है उसके नए सीईओ के रूप में जो बने हैं, देखो पेटीएम के जो सीईओ थे वो विजय शेखर शर्मा थे, लेकिन अब जो बनी है पेटीएम मनी लिमिटेड के नाम से उसके राकेश सिंह होंगे, उसके नए सीईओ राकेश सिंह होंगे। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम सूचकांक 2024 में जो जारी की गई है उसके अंदर भारत की स्थिति, भारत की रैंक क्या है याद रखना, पहले 161 थी लेकिन अब भारत की रैंक 159 हो चुकी है। पिछले साल 2023 में हमारा नंबर 161 था, लेकिन 2024 में हमने दो पायदान इंप्रूव करते हुए एक सौ उनसठ लिया है। जबकि नॉर्वे जो है पत्रकारिता में नंबर एक पर है और इरिटीरिया नामक देश सबसे पीछे होगा। उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक के प्रबंध निदेशक और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? याद रखेंगे जो उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक है यहां पर उसके जो नए एमडी और सीईओ बनाए गए उनका नाम क्या होने वाला है? That is Sanjeev Nautiyal. इसको नया एमडी और सीईओ बनाया गया है।
एएफसी यानी एशियन फुटबॉल जो कॉन्फेडरेशन है, जो कप होता है, यानी एशियन फुटबॉल की जो संस्था है, अंडर 19 अंडर 23 एशियन कप जो होगा वो किसने जीत लिया है? एएफसी द्वारा कंडक्ट कराया जाने वाला अंडर 23 एशियन फुटबॉल कप ये किसके द्वारा जीता गया है? जापान के द्वारा इसे जीत लिया गया है। जापान ने एक्चुअल में इसको जीत लिया है और डिफीट कर दिया उज्बेकिस्तान को। जापान ने उज्बेकिस्तान को हराया है इस अंडर 23 एशिया फुटबॉल कप के लिए, उज्बेकिस्तान को हराया है। चलिए भाई अगला पॉइंट क्या होगा? किस देश ने आधिकारिक तौर पर भारतीय योग प्रणाली को अपना लिया और वो देश है पड़ोसी हमारा पाकिस्तान। तो पाकिस्तान ने भी यहां पर प्राचीन शारीरिक और मानसिक व्यायाम की जो प्रणाली, भारतीय योगा प्रणाली, उसको फॉलो करना शुरू कर दिया है। पनामा में राष्ट्रपति चुनाव किसने जीत लिया है? तो पनामा में होने वाले जो राष्ट्रपति चुनाव हैं वो किसके द्वारा जीत लिए गए हैं? तो पनामा में जॉस राउल राउल मोलिनो के नाम से जो होंगे वो यहाँ के नए राष्ट्रपति होंगे, जॉस राउल मोलिनो के नाम से पनामा देश के। नाडा ने किसे अनिश्चित काल के लिए निलंबित कर दिया कि उन्होंने डॉप के लिए अपना जो सैंपल है वो नहीं दिया, और ये क्यों नहीं दिया यही जानते होंगे, लेकिन इनको डर होगा शायद कि उन्होंने कुछ ऐसा किया हो जो ये पॉजिटिव पाया गए अगर, तो ये हमेशा के लिए बाहर हो जाएंगे। और फिलहाल नाडा ने तब भी इनको अनिश्चित काल के लिए बाहर कर दिया और वो है बजरंग पुनिया। तो नाडा ने अनिश्चित काल के लिए निलंबित कर दिया है बजरंग पुनिया को। वीजा द्वारा भारत में नए प्रबंधक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? न्यू कंट्री हेड वीजा ने बनाया भारत के लिए, यानी वीजा इंडिया के जो हेड होंगे वो कौन होंगे? वीजा इंडिया के जो हेड होंगे वो कौन होंगे? तो वीजा इंडिया के जो हेड होने वाले हैं भाई याद रखना वो कौन होंगे? तो वो होंगे यहाँ पर, उनके नाम याद रखेंगे, संजीव बजाज है, राजीव सेना है, सुजोई रणदीप घोष है, ये सारे नाम आपको याद रखने हैं भाई, ठीक है। चलिए, तो सुजॉय रैना होने वाले हैं। अगला क्वेश्चन क्या होगा? किस राज्य की राज्यपाल सुश्री अनुसुईया उइके ने स्कूल ऑन व्हील्स का उद्घाटन किया? यानी स्कूल बस है, उस पर सारी लाइब्रेरी है और बाकी सारा कंटेंट, कंप्यूटर है और बाकी सारी चीजें जो हैं वो इन्होंने रखी है यहाँ पर। और ये मणिपुर की राज्यपाल है, मणिपुर से आती है अनुसुईया उइके। इससे पहले ये छत्तीसगढ़ की राज्यपाल थी, अब ये मणिपुर की बन गई थी। 2023 में भारत के किस बैंक को सर्वश्रेष्ठ नियोक्ता बैंक के रूप में मान्यता दी गई है? वर्ल्ड का बेस्ट एम्प्लॉयर 2023 का जो चुना गया वो कौन सा होगा? तो बेस्ट एम्प्लॉयर 2023 का डीबीएस बैंक जो है, यानी डेवलपमेंट बैंक ऑफ सिंगापुर जो है इंडिया में, डीबीएस बैंक इंडिया आप इसे कहेंगे जो, वो चुना गया है। भारत में चीन का नया राजदूत किसे बनाया? भारत का चीन का भारत में बनाया गया है जिसे, तो भारत में नए राजदूत चीन की तरफ से शू फिहोंग नाम से जो होंगे वो बनाए गए हैं।
दीपक पारेख के इस्तीफे के बाद एचडीएफसी लाइफ इंश्योरेंस के अध्यक्ष के रूप में कौन चुना गया? एचडीएफसी लाइफ इंश्योरेंस जो है उसके नए अध्यक्ष जो होंगे दीपक पारेख की जगह के के मिस्त्री होंगे। स्कॉटिश नेशनल पार्टी यानी कि स्कॉटलैंड के फर्स्ट मिनिस्टर यानी प्राइम मिनिस्टर या फर्स्ट मिनिस्टर बोलते हैं, स्कॉटलैंड के फर्स्ट मिनिस्टर जो होंगे वो जॉन स्वेनी होंगे। पहले हमजा यूसुफ थे, पाकिस्तानी से रिलेट करते, पाकिस्तानी ओरिजिन कह सकते हैं इन्हें। जॉन स्वेनी जो होंगे अब वो यहां पर इसके फर्स्ट मिनिस्टर होंगे। किस देश के राजदूत हिरोशी सुजुकी ने संयुक्त रूप से नागालैंड में कोहिमा शांति स्मारक और इको पार्क कोहिमा की आधारशिला रखी है? कोहिमा यानी कि नागालैंड में एक शांति स्मारक है जो कि हिरोशी सुजुकी ने, जो राजदूत हैं भारत में जापान के, जापानी राजदूत भारत में जो है वो हिरोशी सुजुकी है। लार्सन एंड टॉर्बो जो कंपनी है उसके नए अध्यक्ष के रूप में कौन चुना गया? लार्सन एंड टॉर्बो नामक जो कंपनी है उसके नए अध्यक्ष के रूप में हितेश सेठिया नहीं हो सकते सर, ये जिते जियो फाइनेंशियल सुजाई रैना नहीं है, के के मिस्त्री नहीं है, आर शंकर रमन जो होंगे वो लार्सन एंड टॉर्बो के अध्यक्ष होंगे। मेघालय में भारत और फ्रांस की सेनाओं के बीच जो संयुक्त सैन्य अभ्यास हुआ है, भारत और फ्रांस की सेनाओं के बीच होने वाला संयुक्त सैन्य अभ्यास, इसका नाम होगा शक्ति। याद रखना, भारत और फ्रांस में जो अभ्यास होता है उसे शक्ति कहा जाता है। आरबीआई द्वारा जो कार्यकारी निदेशक के रूप में नियुक्त किए गए यानी आरबीआई के नए एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर जो है वो बनाए गए, उनका नाम क्या होगा? आरबीआई में गवर्नर, डिप्टी गवर्नर और उसके बाद एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, ये तीन नाम इंपॉर्टेंट होते हैं, याद रखना। लक्ष्मीकांत राव जो होंगे आरबीआई के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर होंगे। एसबीआई जनरल इंश्योरेंस के प्रमुख के रूप में कौन चुना गया है? एसबीआई जनरल इंश्योरेंस के प्रमुख के रूप में कौन चुना गया है? तो याद रखेंगे जया त्रिपाठी के नाम से जो होंगी वो एसबीआई जनरल इंश्योरेंस की प्रमुख होंगी। मेघालय की पहली महिला पुलिस निदेशक, पहली बार पुलिस निदेशक महिला बनी है और मेघालय देश राज्य की बात हो रही है तो मेघालय की पहली महिला पुलिस निदेशक जो होंगी that is इदाशिशा नोंगरंग। आपको पता है यहां पर नाम थोड़े इसी प्रकार के होंगे, बाकी नाम इतने इजी हैं तो आप आंसर लगा सकते हो सर। इदाशिडा नोंगरेंग जो होंगी वो यहां पर अध्यक्ष पुलिस डीजीपी बनी है। एक पुरस्कार समारोह में पीएसयू समर्पण पुरस्कार दिया गया है, यानी एक सरकारी कंपनी को समर्पण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। पीएसयू समर्पण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है जिसे, वो कौन होने वाले हैं सन? यहां पर हेमंत खत्री होने वाले हैं और इनकी कंपनी का नाम है हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड। तो हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड के जो हेमंत खत्री होंगे इनको चुना गया है पीएसयू समर्पण पुरस्कार के लिए।
इस कंपनी के ये अध्यक्ष हैं। पीएसयू समर्पण पुरस्कार। भारतीय किसान उर्वरक सहकारी संस्था यानी इफ्को के निदेशक के रूप में कौन चुना गया है? Indian farmers fertiliser cooperative society के लिए दिलीप संघानी याद रखेंगे यहाँ पर। तो दिलीप संघानी जो होने वाले हैं वो इफ्को के नए निदेशक बनाए गए। जम्मू कश्मीर और लद्दाख उच्च न्यायालय के अतिरिक्त न्यायाधीश के रूप में, जम्मू कश्मीर और लद्दाख उच्च न्यायालय आप जानते हैं जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में है और एन कोटीश्वर सिंह के नाम से इसके चीफ जस्टिस हैं। लेकिन याद रखना जस्टिस वसीम सादिक नारगल ये नाम है इनका, और वसीम सादिक जो होंगे यहाँ पर एडिशनल जस्टिस के रूप में नियुक्त किए गए। नासा की प्रस्तावित चंद्र रेलवे प्रणाली यानी चाँद पर रेलवे जाने वाली है, रेल से आप चाँद तक जाएँगे और वापस भी आएँगे फिर, और नासा की इस चंद्र पर जाने वाली रेलवे प्रणाली का नाम रखा है फ्लॉट। इसका नाम क्या रखा है? रेलवे प्रणाली का नाम फ्लॉट होने वाला है, चाँद पर जाएगी, कैसे वापस आएगी, पटरी किस पर चीज पर रुकेगी पता नहीं अभी कुछ भी, लेकिन जो भी होगा फिलहाल वो अच्छा ही होगा और कुछ नया ही होगा। तो देखेंगे यहाँ पर जो flexible levitation on a track, या फ्लॉट का मतलब है फ्लेक्सिबल, मैं लिख देता हूँ लेविटेशन ऑन ए ट्रैक, तो ये कुछ बनाया जाएगा और चाँद पर आपके पास याद रखिएगा रेलवे पहुंचाई जाएगी। हाल ही में किस राज्य के पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील मोदी का बहत्तर वर्ष की आयु में निधन हो गया? तो सुशील मोदी का बहत्तर वर्ष की आयु में निधन हुआ है, ये बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री रहे हैं। उस रॉकेट प्रणाली का नाम क्या है जिसका पाकिस्तान ने हाल ही में सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? तो पाकिस्तान ने हाल ही में एक मिसाइल का परीक्षण किया जिसका नाम है फतह टू। तो फतह नामक जो मिसाइल है वो पाकिस्तान की है, जिसकी रेंज लगभग 400 किलोमीटर की है और इसको लॉन्च किया गया है, एक गाइडेड सक्सेसफुली ट्रेंड की गई है फतह टू जो है। साहित्य अकेडमी फेलोशिप अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? साहित्य अकेडमी फेलोशिप अवार्ड जो दिया गया है 2024 का, ये दिया गया है रस्किन बॉन्ड को साहित्य अकेडमी फेलोशिप अवार्ड। भारत के पिचासीवें ग्रैंड मास्टर के रूप में कौन चुने गए हैं? भारत के एट्टी फिफ्थ ग्रैंड मास्टर जो बने हैं, पिचासीवें जो ग्रैंड मास्टर बने हैं वो कौन होंगे? याद रखेंगे भाई यहाँ पर ये हम जानते हैं श्याम निखिल यहाँ पर जो होंगे बेसिकली ये पिचासीवें ग्रैंड मास्टर बने हैं, तमिलनाडु से आते हैं श्याम निखिल। चौरासीवें मैंने बताया रमेश बाबू वैशाली के नाम से। नासा के मुख्य चीफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ऑफिसर, यानी अब यहाँ पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हर जगह पर होगा और इसमें chief artificial intelligence officer NASA ने बना लिया है किसे? याद रखेंगे भाई यहाँ पर बहुत सारे नाम आपको मिलेंगे, लेकिन यहाँ पर जो नाम आएगा डेविड साल्विंगनी, इनको चुना गया है।
हाल ही में स्ट्रोक पुनर्वास के लिए आईआईटी बेंगलुरु के द्वारा अनावरण किया गया है एक्सओ रिहेब नामक। ये क्या चीज है देखो, ये एक इंटरनेट यानी एक व्हील चेयर है। अब ये समझो, एक व्हील चेयर है यानी कि एक कुर्सी है जो कि आप जानते हैं डिसेबल्ड पर्सन के लिए होती है, लेकिन ये बहुत एडवांस टेक्नोलॉजी पर बनाई गई है और इसको नाम दिया गया एक्सओ रिहैब के नाम से। ये एक आईओटी यानी इंटरनेट ऑफ थिंग्स जिसे कहते हैं हम, उस पर बेस्ड संस्था होने वाली है, याद रखना। और ये होगी क्या, एक व्हील चेयर डिवाइस होगी। वैज्ञानिकों ने हाल ही में जायंट नामक वायरस की खोज की है। कहां पर? तो एक जायंट नाम से, जायंट नाम से वायरस होगा और ये येलो स्टोन नेशनल पार्क जो अमेरिका में है, याद रखना, येलो स्टोन नेशनल पार्क, वहां पर यह वायरस मिला है। 2024-25 के लिए भारतीय उद्योग परिसंघ यानी कि CII, confederation of Indian industry जो है हमारी, उसके अध्यक्ष के रूप में संजीव पुरी बने हैं, जो आईटीसी लिमिटेड के अध्यक्ष हैं। ईरान के अंतरिम राष्ट्रपति, क्योंकि आप जानते हैं इब्राहिम के राष्ट्रपति इब्राहिम रईसी हैं, जो उनका निधन हो गया था, हेलीकॉप्टर क्रैश कर गया था उनका, और उसके बाद यहाँ के नए राष्ट्रपति इंटरिम तौर पर जो बने हैं जब तक चुनाव नहीं होते, मोहम्मद मोखबर जो होंगे वो ईरान के इंटरिम प्रेसिडेंट होंगे। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा यात्रा एवं पर्यटन सूचकांक में भारत की रैंक कितनी है? यात्रा एवं पर्यटन यानी टूर, ट्रैवल एंड टूरिज्म से रिलेटेड रिपोर्ट में नंबर एक यूएसए का है और भारत का नंबर 39 आया है। लास्ट ईयर भारत 54 पर था। तो यात्रा एवं पर्यटन सूचकांक में भारत का स्थान 39 है। हाल ही में माउंट एवरेस्ट पर सफलतापूर्वक चढ़ने वाली सबसे उम्र दराज भारतीय 55 वर्ष की आयु में चली गई हैं ये, और इनका नाम यहां पर ज्योति अत्रे होगा। 55 वर्ष की आयु में इन्होंने सोचिए माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई की है 55 इयर्स की एज में। कौन सा देश हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन आईएसए का निन्यानवेवां सदस्य देश बना है? इंटरनेशनल सोलर अलायंस, जो आप जानते हैं कि भारत के गुरुग्राम में इसका हेड ऑफिस है और स्पेन अब इसका निन्यानवेवां सदस्य देश बना है। प्री मानसून सीजन में बंगाल की खाड़ी में जो अभी चक्रवात आया उसका नाम क्या है? तो बंगाल की खाड़ी में जो चक्रवात आया है याद रखना उसका नाम तो रेमल है, लेकिन यह भी याद रखिएगा सर उसका नाम दिया किसके द्वारा है? ओमान के द्वारा उसका नाम दिया गया है। किसके द्वारा? ओमान के द्वारा नाम दिया गया है। किसके द्वारा? ओमान के द्वारा इसका नामकरण किया गया है, रेमल इसको नाम दिया है। रेमल वर्ड जो ओमान में है यानी कि वो सैंड कहते हैं, मिट्टी के लिए होता है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ग्लोबल फोरम की बैठक हुई अभी हाल ही में और ये एक शहर में खोला गया है। कहां पर? तो एक शहर में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ग्लोबल फोरम जो बनाया गया है वो कहां पर होगा? वो साउथ कोरिया के सियोल में होगा। सियोल साउथ कोरिया की राजधानी है।
काम्या कार्तिकेयन सबसे कम उम्र में यहां पर जो माउंट एवरेस्ट है उस पर चढ़ने वाली सबसे कम उम्र की जो बनी है वर्ल्ड की दूसरे नंबर पर, भारत की सबसे पहले नंबर पर कम उम्र में और मात्र 12 साल की उम्र, सॉरी 16 साल की उम्र में ये काम्या कार्तिकेयन जस्ट 16 ईयर ओल्ड हैं और ये ट्वेल्थ क्लास में I think read करती हैं अभी और ये सबसे कम साइट एज में यहां पहुंच चुकी हैं। आंध्र प्रदेश में जन्मी जया बडिगा अभी न्यायाधीश बनाई गई हैं अमेरिका के अंदर। अमेरिका के एक कोर्ट में इनको न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है, अमेरिकन कोर्ट कैलिफोर्निया के अंदर, याद रखना। हाल ही में जीरो वेस्ट टू लैंडफिल नामक पुरस्कार से सम्मानित किया गया एक अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को जीरो वेस्ट टू लैंडफिल ये कहा गया है तिरुवनंतपुरम इंटरनेशनल, जो केरला की राजधानी में स्थित है, तिरुवनंतपुरम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जीरो वेस्ट टू लैंडफिल कहा गया है। नाइन्थ इंटरनेशनल जो ICC T twenty world cup 2024 चल रहा है यूएसए और वेस्ट इंडीज में, उसके लिए चार लोगों को Chris Gayle, Usain Bolt, Yuvraj Singh और शाहिद अफरीदी, इन चारों को यहां पर इसका राजदूत बनाया गया है, चारों को इसका एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। आईपीएल 2024 का सीजन केकेआर ने सनराइजर हैदराबाद को डिफीट करके जीत लिया। हैदराबाद के सतीश रेड्डी इमर्जिंग प्लेयर बने थे और यहां पर केकेआर तीसरी बार विजेता बनी 2012, 2014 के बाद 2024 में। और याद रखना है अब की बार श्रेयस अय्यर जो थे वो कोलकाता नाइट राइडर के कैप्टन रहे। 2024 के कांस फिल्म फेस्टिवल में फिल्म शेमलेस के लिए यहां पर जो सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार है वो मिला है किसे, तो यहां पर एक नाम है अनुसुईया सेन गुप्ता को। अनुसुईया सेन गुप्ता को शेमलेस मूवी के लिए कांस फिल्म फेस्टिवल जो होता है बेसिक तौर पर इसके अंदर बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है। भारत के द्विपक्षीय तनाव के बीच मालदीव में नई सेवा शुरू की है भारत ने, क्योंकि मालदीव के साथ भारत के संबंध बहुत अच्छे नहीं है, लेकिन फाइनेंशियली तौर पर भारत का जो रुपए कार्ड होगा वो आपके पास मालदीव में भी चलेगा। भारत का रुपए कार्ड मालदीव में भी यूज होगा। इसके द्वारा आप वहां के एटीएम से और वहां की जो पीओएस होते हैं यानी पॉइंट ऑफ सेल कहते हैं, जो मशीन होती है, उन पे भी यूज कर सकते हो। हाल ही में लिथुआनिया के नए राष्ट्रपति, लिथुआनिया देश की राजधानी विल्नियस से याद रखना, और इसके नए राष्ट्रपति के तौर पर जो चुने गए हैं उनका नाम क्या होगा? गितानस नौसेडा। डेविड बेकम को अंतर्राष्ट्रीय ई कॉमर्स ब्रांड का अभी एम्बेसडर बनाया गया है। तो अलीबाबा जो चाइना की एक कंपनी है उसके ब्रांड एम्बेसडर में डेविड बेकम होंगे। एक दशक से अधिक समय के बाद सऊदी अरब ने सीरिया में अपना नया राजदूत बना दिया है। सीरिया में सऊदी अरब ने राजदूत बनाए हैं फैसल बिन सऊद अल मजफल, जिनका नाम होगा पूरा फैसल बिन अल मजफल नाम से याद कर सकते हैं।
सोनी पिक्चर्स नेटवर्क लिमिटेड के नए कार्यकारी अधिकारी यानी सीईओ जो बने हैं वो कौन है? सोनी पिक्चर्स नेटवर्क लिमिटेड के जो नए कार्यकारी अधिकारी होंगे उनका नाम क्या होगा? जस्ट वो याद रखना है भाई, जैसे आपने बाकी सारे नाम याद किए हैं उसी प्रकार से याद रखो, गौरव बनर्जी होंगे। आरबीआई द्वारा सुव्यवस्थित ऑनलाइन विनियामक अनुमोदन करने के लिए, यानी कोई भी कंपनी अगर अप्लाई करना चाहती है किसी भी प्रकार के लाइसेंस के लिए, तो एक पोर्टल बनाया गया है जिसका नाम रखा है प्रवाह। यहाँ हा गलत हो रहा है, हा हो जाएगा प्रवाह, वहाँ ए एक्स्ट्रा लगा तो वहाँ आ गया प्रवाह के नाम से होगा, P R A V double H Pravah के नाम से होगा। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने ये अभी पता नहीं इसमें टीम ने मेरी दिया है, बट फ़िलहाल नए मुख्य कोच के रूप में हो सकते हैं, अभी तक कोई कंफर्मेशन ऑफिशियली नहीं आई है, क्योंकि जब तक वर्ल्ड कप चल रहा है तब तक तो नहीं होगा ना भाई, राहुल द्रविड़ गए हुए हैं टीम के साथ। तो यहाँ पर भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बीसीसीआई ने भारतीय क्रिकेट टीम, भारतीय, मैं यहाँ पर चेंज कर देना चाहता हूँ इस सवाल को, महिला क्रिकेट टीम का नया मुख्य कोच किसे बनाया है? अगर ऐसा होगा तो भाई यहाँ पर जो नाम होगा, क्योंकि अभी तक गंभीर बने नहीं है, बन सकते हैं, याद रखना, अमोल मजूमदार, अमोल मजूमदार होंगे जो, वो इसके यहाँ पर अध्यक्ष होंगे, क्योंकि अभी तक ऐसा हुआ नहीं है। यानी यहाँ इंग्लिश में भी याद रखना, next head coach of the Indian women cricket team, तो वो जो बने हैं वो अमोल मजूमदार होंगे। तो ये है हमारे पास टॉप हंड्रेड क्वेश्चन इस आबार के मई 2024 मंथ के। तो होपफुली ये सारे क्वेश्चंस आपको समझ में आ गए होंगे और हर एक चीज मैंने आपको बताई है। और इसी तरह से आप जनवरी से लेकर अप्रैल तक के हर महीने के टॉप हंड्रेड देख सकते हो। इसके अलावा यूपी, बिहार और मध्य प्रदेश के भी टॉप हंड्रेड नहीं, लेकिन मंथली करंट अफेयर जो होती हैं, कुछ स्पेसिफिक क्वेश्चन जो होते हैं इन तीनों ही राज्यों से रिलेटेड, वो भी हम करंट अफेयर्स लेकर आते हैं, उनको भी आप देख सकते हो यूपी, बिहार और मध्य प्रदेश के लिए। Thank you everyone, thank you so much.